Hello everybody, welcome back to my YouTube channel आज का हमारा structure है start plus gerund इसका meaning होता है शुरू करना इस structure का परियोग हम तब करते हैं जब हमें इस तरह के sentences बोलने हो जैसे पढ़ना शुरू करो लिखना शुरू करो अंग्रेजी सीखना शुरू करो इस तरह के sentences को अंग्रेजी में बोलने के लिए हम start plus gerund का परियोग करते हैं आईए इसका structure देखते हैं इसका structure है start plus gerund plus object यहाँ gerund का मतलब है verb की first form में ing चली कुछ examples के द्वारा इसको और अच्छे से समझते हैं पढ़ना शुरू करो start reading पढ़ना शुरू करो start reading लिखना शुरू करो start writing लिखना शुरू करो start writing अंग्रेजी सीखना शुरू करो start learning English अंग्रेजी सीखना शुरू करो start learning English अंग्रेजी बोलना शुरू करो start speaking English अंग्रेजी बोलना शुरू करो start speaking English दौरना शुरू करो start running cricket खेलना शुरू करो start playing cricket start playing cricket खाना पकाना शुरू करो start cooking the food खाना पकाना शुरू करो start cooking the food हसना शुरू करो start laughing हसना शुरू करो start laughing पैसा कमाना शुरू करो start making money या फिर आप इसको ऐसे बोल सकते हैं start earning money दोनों में से कोई एक बोल सकते हैं बात करना शुरू करो start talking बात करना शुरू करो, start talking TV देखना शुरू करो, start watching TV I hope आपको start plus zero का परियूग अच्छे से समझ में आया होगा अगर आपका कोई doubt हो तो comment box में जरूर लिखें वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो like and share जरूर करें और इस structure का परियोपर के एक sentence comment box में जरूर लिखें ऐसे ही और भी English related videos पाने के लिए इस channel को subscribe जरूर करें और बगल में दिये हुए bell icon को जरूर दबाएं ताकि अगली वीडियो की notification आपको समय पर मिल सके Thank you so much